नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे T20 Blast के मैच नंबर 102 के बारे में। Warwickshire और Worcestershire के बीच में ये मैच है, जिसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। कौन सा प्लेयर स्मॉल लीग में जरूरी है, ग्रैंड लीग में किन पर हम रिस्क उठा सकते हैं और कौन से प्लेयर जो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में जरूरी हैं, इन सभी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। जैसे कल हमने Warwickshire वाले मैच में क्लीन स्वीप किया, उसके पहले टीएनपीएल वाला मैच भी हमारा वन साइडेड गया था। बस ऐसा ही कुछ करने का प्रयास रहेगा। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने का फायदा पता है क्या होता है कि कई बार मैं टीम बनाते टाइम पे कुछ चीजें मिस कर जाता हूं। दोस्तों हूं तो इंसान ही, कई बार गलतियां हो जाती हैं, लेकिन इस वीडियो की इंफॉर्मेशन से आप वो सुधार अपनी ग्रैंड लीग की टीम में भी कर सकते हो और स्मॉल लीग की टीम में भी कर सकते हो। इसीलिए वीडियो को ध्यान से पूरा देख लिया करो। अब दोस्तों जो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर देना, आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहे, इंफॉर्मेटिव वीडियोस के नोटिफिकेशन। और दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट है, टॉस के बाद अगर टीम में कुछ बदलाव करना है जो ज़रूरी है तो वो मैं आपको Telegram पे बता देता हूं। तो अगर आप लोग Telegram पर हो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो ज्वाइन करिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत कुछ मिस कर जाओगे अगर ज्वाइन नहीं किया तो, तो जाकर ज्वाइन कर लेना, सब कुछ आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री है। बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। दोस्तों आप लोगों के लिए पूरी वीडियो तैयार करता हूँ, अगर वीडियो देखो तो लाइक कर देना, कॉमेंट करके बताना और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। एजबेस्टोन बर्मिंघम में यह मैच होगा। इस मैदान पर टोटल 89 मैचेस हो चुके हैं, लेकिन यहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने थोड़े ज्यादा मैचेस को विन किया है। एवरेज स्कोर लगभग 165 के आसपास है। हालांकि यहां पर लगभग सभी तरह के स्कोर आपको देखने मिल जाते हैं और वैसे देखा जाए तो 150 से लेकर 170 के बीच का जो स्कोर है वो हमें थोड़ा ज्यादा देखने मिलता है। अब आखिरी जो मैच हुआ था वहां पे महज 137 का स्कोर बना, उसके पहले 203 का स्कोर बना था और उसके पहले जो स्कोर बना था वो तो 214 का। यहाँ पे पावर प्ले के अंदर दो विकेट थे, पावर प्ले के अंदर एक विकेट है, पावर प्ले के अंदर एक विकेट है। यही रीजन है कि आपको स्कोर करने वाला प्लेयर है जो नंबर चार का देखने मिला है इन दोनों मैचेस में, यहाँ पे जरूर ओपनर था। अब यहाँ बात करें अगर सेकंड इनिंग की तो दोस्तों नवे नंबर के प्लेयर ने स्कोर किया, यहाँ पे नंबर चार के और यहाँ पर नंबर चार के प्लेयर ने स्कोर किया था। पावर प्ले में विकेट यहाँ पर भी आपको देखने मिल जाते हैं। अब लेकिन एक खास बात जो आपको इस ग्राउंड पर देखने मिलती है वो ये कि इस मैदान के ऊपर स्पिनर्स ने विकेट निकाल कर दिए हैं। स्पिनर्स के खाते में इस मैदान पर विकेट है, तो ऐसा नहीं है कि आप स्पिनर्स को मिस कर जाओगे। स्पिनर्स को टीम में पिक करना भी आपके लिए अब जरूरी बन जाता है, भले चाहे मैच इंग्लैंड में ही क्यों ना हो रहे हो। अब अगर बात करें दोस्तों उसके पहले वाले मैचेस की, तो ये मैच तो बहुत लो स्कोरिंग था। यहाँ पे 200 का स्कोर बना तो यहाँ पर 179 का स्कोर हमने देखा है। मतलब कुछ मैचेस ऐसे रहे हैं यहाँ पे 150 बनना भी मुश्किल हुआ है। कुछ मैचेस में 200 प्लस का स्कोर बना है और कई मैचेस में तो वो चेस भी हो गए। स्कोर करने वाला प्लेयर नंबर तीन का, यहाँ पे मैटसन ने स्कोर किया था दोस्तों, ये नंबर तीन पर बैटिंग कर रहे थे। लुइक वेल्स दोस्तों ये नंबर ओपन कर रहे थे, यहाँ पे ओपनर था, यहाँ पे ओपनर, तो यहाँ पे नंबर चार का प्लेयर। पहली पारी में उतनी कंसिस्टेंसी हमें देखने नहीं मिली स्कोर करने वाले प्लेयर की, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं सेकंड इनिंग की तो बहुत हद तक ये मान सकते हैं आप लगभग 85% चांसेस आप ये मान लीजिएगा या तो ओपनर या फिर आपको नंबर तीन का प्लेयर स्कोर करके दे जाएगा। अब आपको जाना है रिकॉर्ड के साथ में, जिसका रिकॉर्ड बेहतर है नंबर तीन और या ओपनर में से सेकंड इनिंग के लिए आप उसे कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब यहां पर भी दोस्तों आप देखिएगा स्पिनर्स ने भरपूर विकेट निकाल दिए थे, स्पिनर्स को अच्छे खासे विकेट मिले हुए हैं तो स्पिनर्स को ड्रॉप नहीं करना है। अब दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस देखिए, टोटल मैचेस खेले हैं सैंतीस। यहाँ पे दोस्तों वॉरविकशायर ने जीते 20 मैचेस, वॉर्केस्टर ने 16 मैचेस को विन किया है। लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो एक सौ छियानवे का स्कोर बना था, जिसमें रॉब ने 27, डेविस ने 28, क्रिस बेंजामिन ने 34 और एस मोसले ने 49 का स्कोर किया। साथ में मैक्सवेल के दो विकेट थे। तो दूसरी तरफ ब्रेट डी ओलिवीरा के 50, एडम हॉस के 36, सेंटनर के 26 और उसामा मीर के 32 रन के साथ में तीन विकेट थे। इस टीम के ये चार प्लेयर बिल्कुल ऐसे हैं जिनको आपको टीम में रखना ही पड़ेगा, इनका रिकॉर्ड भी बढ़िया है, आगे दिखा दूंगा आपको मैं। यहाँ पे देखिएगा एडम हॉस ने शतक लगाया था, डैन मॉसली के 53 थे, ब्रिक्स ने चार विकेट किए, लिंटेड के दो विकेट थे, जैक बॉल के दो विकेट थे। तो यहाँ पर आपको मिलते हैं मुनरो 34 के साथ में, फिंच तीन विकेट के साथ में, स्टैनली के दो विकेट थे, तो पैट्रिक ब्राउन ने भी दो विकेट निकालकर अपनी टीम को दिए। अब जरा प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं कि कौन किस नंबर पर बैटिंग करेगा। तो देखिएगा रॉब और एलेक्स डेविस ये दोनों आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। इन दोनों में से अगर बेहतर प्लेयर की बात करें तो एलेक्स डेविस थोड़े बढ़िया प्लेयर है। क्रिस बेंजामिन आपको नंबर तीन मिलते हैं। फिर आता है यहाँ पे इनका मास्टरपीस जो कि है ग्लेन मैक्सवेल, जिस पर टीम बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। सेम कंडीशन डैन मौसली की भी है। तो दोस्तों ये दोनों प्लेयर आपके लिए बढ़िया हैं। अगर हम बात करें वॉर्केस्टर की तो यहाँ से ये जो तीन प्लेयर हैं इनके, ये तीनों खास है, Brett de Oliveira, Mitchell Santner, Adam Hose, Jack Hines ऐसे प्लेयर हैं। अगर आपको इन चारों में से किसी तीन का सिलेक्शन करना है तो ये तीन ज्यादा बढ़िया हैं। ये फिर आपके सिर्फ जीएल वाले प्लेयर रहेंगे, मतलब इनका परफॉर्मेंस आपको कभी कभार देखने मिलता है। अब अगर हम बात करें दोस्तों पावर प्ले और डेथ ओवर के गेंदबाजों के बारे में, तो पावर प्ले में आपको कौन मिलता है? वॉक्स, हेनरी ब्रूक्स, मैक्सवेल और ब्रिक्स। डेथ में आपको मिलेंगे वॉक्स और हेनरी ब्रूक्स। और अगर वॉस्केस्टर की बात करते हैं तो पेनिंगटन, सेंटनर, मैथ्यू वेट और पैट्रिक ब्राउन, ये पावर प्ले के गेंदबाज है। डेथ में आपको मिलते हैं पैट्रिक ब्राउन के साथ में पेनिंगटन और सेंटनर। तो दोस्तों ये आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। अब जरा हम बात कर लेते हैं यहां से ग्राउंड रिकॉर्ड की। दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा, तभी दोस्तों मजा आएगा, और साथ ही साथ अपने दोस्तों यारों में वीडियो को शेयर कर देना। तो वॉर्केस्टर की बात कर रहे हैं, Warwickshire की बात कर रहे हैं, रॉब येट्स ने इस मैदान के ऊपर मात्र चौदह के एवरेज के साथ में स्कोर किया, मात्र चौदह का एवरेज है। फिर आते हैं डेविस, जिनका एवरेज भी गंदा है, मात्र 19 का एवरेज है, 21 पारी में एक ही 50 है।
और फिर आते हैं दोस्तों बेंजामिन, जिन्होंने 19 पारी में 28 के एवरेज के साथ में दो बार 50 भी किया है और एवरेज भी ठीक है। मतलब ये खिलाड़ी देखा जाए तो ग्राउंड रिकॉर्ड के हिसाब से बहुत हद तक बढ़िया है। मैक्सवेल, इनका रिकॉर्ड भी एवरेज है, एक ही बार 50 से ऊपर का स्कोर किया इन्होंने। डैन मोस्ली का रिकॉर्ड इन सब में सबसे बढ़िया है, एवरेज 30 का है और दो बार 50 से ऊपर का स्कोर पाँच दस पारियों में कर चुके हैं। फिर है ईडी बर्नार्ड 12 में 11 का एवरेज और जैकब का 6 में 46 रन है, बहुत गंदा एवरेज है। गेंदबाजी, जैकब ने निकाले हैं 20 पारी में 29 विकेट। जैकब लिंटेट ने 20 पारी में 29 विकेट निकाले हैं, स्पिनर हैं। मैक्सवेल के खाते में 5 विकेट है, डैन मॉसली के खाते में 9 में 11 विकेट है, क्रिस वॉक्स के खाते में 15 में 23, <laughs> ब्रिक्स के खाते में 23 में 29 और हेनरी ब्रोक्स ने निकाले हैं 25 में 31 और ईडी बर्नार्ड के खाते में 13 पारियों में 9 विकेट आपको देखने मिल जाते हैं। अब पूरी टीम का रिकॉर्ड दिखाऊंगा, यहां से आपकी सारी चीजें क्लियर कर दूंगा कि कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो बेहतर हैं, जिनको टीम में रखना है। जैसे एलेक्स डेविस पहला नाम है, 15, 40, 93, 28, 32 ये रिसेंट स्कोर है, बढ़िया स्कोर है। वॉर्केस्टर के सामने 15 का एवरेज है, ये रिकॉर्ड गंदा है और पिछले एक साल के अंदर 22 का एवरेज है। सेकंड बैटिंग करते हुए 2.50 का स्कोर किया है, तो हाल फिलहाल की स्थिति में ये खिलाड़ी आपकी पेंडिंग लिस्ट में रहेगा, मतलब कंफर्म नहीं है पेंडिंग लिस्ट में, अगर कोई अच्छा प्लेयर नहीं मिला दूसरा तो ट्राई करेंगे। अब इसके नीचे आए कमजोरी देख लेते हैं। राइट आर्म मीडियम के सामने एवरेज है 16 का। राइट आर्म मीडियम आपको कौन मिलते हैं यहाँ पे? आपको मिलता है Patrick Brown, wicket taker, Matthew Wade और पेनिंगटन। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं नंबर दो रॉब येट्स की, जिन्होंने पिछले दो मैचेस में बड़ी अच्छी बैटिंग की है। उसके पहले चार मैचेस खराब थे, फिर यहाँ पे दो मैचेस में अच्छी बैटिंग की थी। वॉर्केस्टर के सामने इनका एवरेज खराब है और पिछले तीन सालों में 22 का एवरेज है। पहले बैटिंग करते हुए तीन बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। कमजोरी इनकी 15 का एवरेज है लेफ्ट आर्म के सामने, ऑर्थोडॉक्स के सामने 11 का एवरेज है और लेग ब्रेक के सामने 5 का एवरेज है। तो आपको यहाँ पे सेंटनर, ब्रेट डी ओलिवर और उसामा मीर, तीन इस तरह के गेंदबाज मिलते हैं जो कि इन्हें परेशान कर सकते हैं। अब बात यह है कि आपको रॉब येट्स या फिर एलेक्स डेविस में से किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये आप तय कर सकते हैं कि अगर पहले बैटिंग कर रही है तो हम एक बार इनको सेलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि पहले बैटिंग करते हुए इनका एवरेज बढ़िया है। लेकिन अगर सेकंड बैटिंग की बात चल रही है तो हम इनके साथ में जा सकते हैं क्योंकि सेकंड बैटिंग करते हुए इनका एवरेज हमें बढ़िया देखने मिला है। अब आते हैं नंबर तीन पे, क्रिस बेंजामिन। क्रिस बेंजामिन ने इस टीम के सामने लगभग 25 का एवरेज ठीक ठाक स्कोर कह सकते हैं और पिछले एक साल के अंदर 23 के एवरेज को मेंटेन किया है, जिसमें सेकंड बैटिंग करते हुए दो बार 50 से ऊपर का स्कोर है। राइट आर्म मीडियम के सामने दिक्कत है और लेग ब्रेक के सामने समस्या है। अब यहां पर आपको मिलते हैं Patrick, Matthew Wade, Pennington, Brett de Oliver और ओसामा मीर। अब इस तरीके से दोस्तों आपके पास जो टॉप थ्री है इनमें से आपको सिर्फ दो ही प्लेयर का सिलेक्शन कर, एक प्लेयर का सिलेक्शन करना है, ज्यादा से ज्यादा दो कर सकते हैं अगर कोई आपके पास अच्छा ऑप्शन दूसरा नहीं है तो।
अब आते हैं मैक्सवेल के साथ में। अब मैक्सवेल के पास में बेनिफिट क्या है कि बैटिंग करेंगे साथ में बॉलिंग करेंगे, और इनको छोड़ा इसलिए नहीं जा सकता है क्योंकि अनएक्सपेक्टेड बैटर है। जब चलेंगे तो दोस्तों आपको पता है कि 150 से लेकर 170 के स्ट्राइक रेट से खेलने की क्षमता रखते हैं। हालांकि इस टीम के सामने स्कोर नहीं कर पाए, इसका रीजन मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि इस टीम के पास में दो क्वालिटी लेग ब्रेक गेंदबाज आपको मिलते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे लेग ब्रेक इनकी कमजोरी है, और यहाँ पर आपको मिलता है ब्रेट और ओसामा मिर जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। अब इनको टीम में रखने का रीजन होगा इनकी गेंदबाजी, जिसके सामने दोस्तों ये देखेंगे 11 विकेट निकाल चुके हैं। इस वजह से आपके लगभग अगर ये 10 से 15 रन बना दें और एक विकेट निकालते हैं तो ड्रीम टीम में जगह बना सकते हैं। इस वजह से जो मैक्सवेल हैं वो टीम में रहेंगे। फिर आता है नाम डैन मौसली का। हाँ दोस्तों लास्ट मैच में ही 4 विकेट निकाल कर आए हैं। इस टीम के सामने बैटिंग परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, एक बार पहले 50 कर चुके हैं और पिछले 2 सालों के अंदर 21 विकेट भी निकाले हैं और 25 के एवरेज के साथ में स्कोर भी किया है। डैन मॉसली इसलिए आपके लिए कंफर्म पिक बन जाते हैं। इनको समस्या है ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी से और राइट आर्म फास्ट बॉलिंग से, तो ऑर्थोडॉक्स है यहाँ पे मिचेल सेंटनर जो कि इस तरह की गेंदबाजी करता है। ये तीसरा प्लेयर है जो आपकी टीम में जगह बनाएगा इस टीम की तरफ से। फिर है दोस्तों ईडी बर्नार्ड। अब इनका बैटिंग डाउन नॉर्मली पहले 8वें नंबर पर था, अभी 6 पर आ चुके हैं, लेकिन परफॉर्मेंस में कोई सुधार नहीं है, तो स्मॉल लीग में तो जगह नहीं बन पाएगी इनकी। पिछले 2 सालों के अंदर भी बैटिंग एवरेज सिर्फ 15 का है, गेंदबाजी कर लेते हैं, की भी है गेंदबाजी। 29 पारी में 12 विकेट है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए 8 और सेकंड गेंदबाजी करते हुए 4 विकेट निकाले हैं। कमजोरियों में देखें लेफ्ट आर्म मीडियम परेशान करता है, राइट आर्म मीडियम परेशान करता है और राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनको परेशान करता है। तो नाम आपको वो तीनों राइट आर्म मीडियम मिल जाएंगे, डेलिन पेनिंगटन, इसके बाद पैट्रिक ब्राउन और इसके बाद आपको मैथ्यू वेट मिलते हैं। राइट आर्म ऑफ ब्रेक भी इस टीम के पास में मौजूद है, तो कुल मिला के इनके लिए समस्याएं थोड़ी बड़ी हैं। फिर आते हैं दोस्तों जैकब बेथल, जिन्होंने अभी लास्ट 3 मैचेस में ठीक ठाक बैटिंग की है। ओवरऑल पिछले एक साल के अंदर इनका बैटिंग परफॉर्मेंस में 12 का एवरेज है, 32 हाईएस्ट ये इन्होंने रिसेंटली बनाया था। राइट आर्म मीडियम इनके लिए थोड़ी दिक्कतें खड़ी करते हैं, मतलब दोस्तों आपके लिए पैट्रिक ब्राउन और पेनिंगटन ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज बन जाते हैं। मैथ्यू वेड के साथ दिक्कत क्या है कि पिछले मैच में इनसे एक ही ओवर कराया गया था, इस वजह से मैंने सिर्फ इन दोनों का नाम लिया है कि ये दोनों आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं नंबर 8 पे डैनी ब्रिग्स पे। डैनी ब्रिग्स ने वॉर्केस्टर के सामने 6 पारियों में 8 विकेट निकाले हैं और पिछले एक साल के अंदर 30 पारी में 32 विकेट कर चुके हैं, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए 14 है तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए 18 विकेट है। क्रिस वॉक्स आते हैं इसके बाद में दोस्तों। क्रिस वॉक्स बढ़िया गेंदबाज है, पावर प्ले और डेथ ओवर दोनों में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे। वॉर्केस्टर के सामने 5 विकेट निकाल चुके हैं और पिछले अगर हम इनके दो एक साल का रिकॉर्ड देखें तो 17 पारी में 21 विकेट है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए 12 तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए 9 विकेट है। इसके बाद दोस्तों नाम आता है हेनरी ब्रूक्स का। हेनरी ब्रूक्स ने 5 पारी 5 विकेट इस टीम के सामने है और 22 में 23 विकेट यहां इन्होंने निकाले हुए हैं।
पहले गेंदबाजी करते हुए आठ विकेट है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए पंद्रह विकेट इनके खाते में है और अंत में जो नाम है दोस्तों वो है जैकब लिंटेट, चाइनामैन गेंदबाज, आठ पारी में छह विकेट यहां निकाल चुके हैं और छत्तीस पारी में अड़तीस विकेट इनके पिछले एक साल में खाते में दर्ज है। जब पहले गेंदबाजी की है तो उन्नीस विकेट है, सेकंड गेंदबाजी की है तब भी उन्नीस विकेट है। अब हम बात कर लेते हैं वॉर्केस्टर की। तो दोस्तों पिछली जो टीम हमने बताई थी उसके सारे प्लेयर आपको समझ में आ गए होंगे कि कौन कौन सा जरूरी है और कौन सा नहीं। अगर मैं आपको बहुत शॉर्ट में समझाऊं तो जो टॉप थ्री हैं उनमें से आपको एक रखना है, फिर मैक्सवेल और डैन मोस्ली ये दोनों आपके लिए कंफर्म हो जाते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है सीधा गेंदबाजी सेक्शन। गेंदबाजी सेक्शन में आप क्रिस वॉक्स को अपनी टीम में रखेंगे तो ये तीन प्लेयर तो आपके ऑलमोस्ट कंफर्म है। बचे हुए जो प्लेयर रहेंगे ना वो सारे ऑप्शनल पिक रहेंगे। अब दोस्तों वॉर्केस्टर की चर्चा करते हैं तो जैक हाइनेस ने 16 के एवरेज के साथ में इस मैदान पे स्कोर किया है। ओलिवीरा के खाते में दो पचास है। एडम हॉस के खाते में दोस्तों आपको छह पचास और एक दो शतक देखने मिलते हैं। इनका रिकॉर्ड बड़ा जबरदस्त है। और इसके बाद सेंटनर ने एक रन एक पारी, काशिफ अली सत्रह रन, बेन कॉक्स का तेईस का एवरेज है और ईडी पोलाक ने भी तेईस के एवरेज के साथ में स्कोर किया है। मैथ्यू वेट ने निकाले हैं दो पारी में कोई विकेट नहीं। पेनिंगटन ने निकाला है पांच विकेट। पैट्रिक ब्राउन के खाते में सोलह विकेट है, सेंटनर के खाते में तीन है, तो ओलिवीरा के खाते में छह विकेट आपको इस मैदान पर देखने मिल जाएंगे। अब यहां से देखिए पहला नाम क्या है दोस्तों, जैक हाइनेस का। इन्होंने दो रनों का स्कोर किया, यहां तिरसठ था, फिर लगातार फ्लॉप, फिर बयालीस सत्रह बत्तीस। इस टीम के सामने सत्ताईस का एवरेज है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर है। वैसे अगर आप देख लो तो पिछले एक साल के अंदर तेईस का एवरेज और तीन बार पचास से ऊपर का स्कोर है। पहले बैटिंग करते हुए दो बार ये पचास से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। इनको समस्या है राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी से, तो यहाँ पर आपको मिलते हैं क्रिस वॉक्स, हेनरी ब्रूक्स और ईडी बर्नार्ड। अब ये जो दोनों गेंदबाज हैं ये आपको पावर प्ले में भी मिलते हैं। अब अगर आप लोग पावर प्ले में एक विकेट एक्सपेक्ट कर रहे हो तो ये खिलाड़ी आपके ड्रॉप करने के लिए बेहतर होगा। इसके बाद दोस्तों नाम आता है ब्रैड डी ओलिवीरा का। ये आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देते हैं तो इनको छोड़ना मुश्किल है। गेंदबाजी रिकॉर्ड भी बहुत बढ़िया है, तेईस पारी में सत्ताईस विकेट ये निकाल चुके हैं अपने पिछले एक साल के कैरियर में और साथ में छब्बीस के एवरेज के साथ में स्कोर भी किया है। तो हाल फिलहाल की स्थिति में इनको छोड़ना मुश्किल होगा, बल्कि ये कैप्टनसी की चॉइस है। और राइट आर्म मीडियम के सामने अट्ठारह का एवरेज आपको देखने मिलता है। अब यहाँ पे देखें तो राइट आर्म मीडियम में क्रिस वॉक्स, हेनरी ब्रूक्स और ईडी बर्नार्ड आपको मिलेंगे और चाइना मैन भी इन्हें परेशान करता है, जैकब लिंटेट यहाँ पर मौजूद हैं। फिर आते हैं दोस्तों नंबर तीन मिचेल सेंटनर। मिचेल सेंटनर दोस्तों लगातार बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेट टेकर गेंदबाज है नो डाउट। तो ये खिलाड़ी आपके वाइस कैप्टनसी की बढ़िया चॉइस में है और इनको दिक्कत है लेफ्ट आर्म मीडियम से। दूसरी समस्या है ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी से, तो यहाँ पर आपको मिलते हैं डैनी ब्रिक्स जो कि ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करते हैं। ये पहले बैटिंग करते हुए ज़्यादा बढ़िया बैटिंग कर लेते हैं। फिर नाम आता है एडम हॉस का। एडम हॉस का इस मैदान का रिकॉर्ड बड़ा ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है।
इस टीम के सामने दोस्तों पहले 36 रन बना चुके हैं, बाकी वैसे देखोगे तो 35 का एवरेज है, पहले बैटिंग करते हुए 6.50 है। ऑफ ब्रेक के सामने 13 का एवरेज मेंटेन करते हैं, तो डेन माउसली और मैक्सवेल आपको मिलते हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करके परेशान कर सकते हैं। फिर है दोस्तों कासिफ अली, ये खिलाड़ी ने चार मैच पहले एक बार 48 किया था, फिर उसके तीन मैच पहले उनहत्तर किया और फिर आप देखेंगे 24 रनों का स्कोर आपको देखने मिला था। हाल फिलहाल की स्थिति में एक 50 जो इन्होंने किया है वो पहले बैटिंग करते हुए बनाया है। कमजोरी इनकी लेफ्ट आर्म मीडियम है। अब चूंकि दोस्तों इनके तीन से चार मैचेस फ्लॉप वाले निकल चुके हैं, तो एक अगर बैटिंग आती है तो ठीक ठाक स्कोर की उम्मीद कर रहा हूं, तो जीएल में एज अ प्लेयर आप ट्राई कर सकते हो। फिर आता है दोस्तों बेन कॉक्स का नाम, जिन्होंने Warwickshire के सामने 29 के एवरेज को मेंटेन किया है और पिछले दो सालों के अंदर 23 का एवरेज है। सेकंड बैटिंग करते हुए एक बार 50 से ऊपर का स्कोर है। राइट आर्म मीडियम ने इनको भी ज़्यादा परेशान करते हुए 19 के एवरेज के साथ में रन बनाने का मौका दिया। क्रिस बेंजामिन, हैरी ब्रूक्स और एडी बर्नार्ड आपको मिलते हैं जो कि इनके सामने गेंदबाजी करें तो परेशान करेंगे। ईडी पोलाक दोस्तों वॉरविक के सामने 12 का एवरेज है, पिछले दो सालों में 17 का एवरेज है। पहले बैटिंग करते हुए 50, सेकंड बैटिंग करते हुए 50 है। अब कोई बैटिंग डाउन ऐसा नहीं है कि सोचा जाए इनके बारे में, तो इनको अभी हम छोड़ के चल रहे हैं। फिर इसके बाद दोस्तों उसामा मीर है। उसामा मीर आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देते हैं और 19 पारी में 30 विकेट जो इनका रिकॉर्ड है ये कहता है कि टीम में रखो मुझे। पहले गेंदबाजी करते हुए 15 तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए भी 15 विकेट है। इसके बाद दोस्तों मैथ्यू वेट है, वॉरविक के सामने चार में दो और वैसे 25 में 18 विकेट है। अब माइनस पॉइंट ये था कि पिछले मैच में टीम ने सिर्फ एक ओवर कराया क्योंकि टीम के पास में बॉलिंग ऑप्शन बहुत सारे हैं, इस वजह से मैथ्यू वेड को टीम में रखना मुश्किल होगा। अंतिम जो दो नाम है पैट्रिक और डिलन पेनिंगटन, ये दोनों बढ़िया पिक हैं। ये आपको बल्क में विकेट निकाल कर दे सकते हैं और ये विकेट लेस नहीं रहेंगे, वो वाली कंडीशन वाले प्लेयर है। ऑलमोस्ट एक विकेट आपको निकाल कर दे जाते हैं। अब अगर बात की जाए कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बारे में तो बहुत ईजी होगा। ब्रेट, ग्लेन मैक्सवेल और सेंटनर, इन तीनों में से किसी दो को बना देना और डेन माउसली और पैट्रिक ब्राउन को आप जीएल के अंदर ट्राई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कॉम्बिनेशन की, तो दो तरह के कॉम्बिनेशन तैयार हो रहे थे, तो इसलिए मैंने आपके लिए दोनों कॉम्बिनेशन लेकर आया हूं। पहला है दोस्तों ओल्ड पैटर्न वाला, जिसमें डेविस है, Adam Hose, Jack Haynes, Rob Yates, इसके बाद Santner, Brett de Oliveira, Maxwell, Mousley, यहाँ पे उसामा मीर, पैट्रिक ब्राउन और हैरी ब्रूक्स को टीम में जगह दी है। तो ये जो दूसरा कॉम्बिनेशन आप देख रहे हैं ड्रीम इलेवन वाला, यहाँ पे डेविस और बेंजामिन है, Adam Hose, Maxwell, Woakes, Oliveira, Mitchell Santner, Mousley, Usama Mir, Henry Brooks और पैट्रिक ब्राउन को हमने टीम में जगह दी है। अब दोस्तों ये अगर आप लोग जा रहे हो तो ये Real11 एप्लीकेशन है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाकर साइन अप करो। इजी विन करने का जो तरीका है वो ये, क्योंकि हमारा मैक्सिमम अमाउंट यहीं से विन होता है। मैक्सिमम जो अमाउंट मैं विन करता हूँ वो मैं इस एप्लीकेशन से विन करता हूँ, इसीलिए आपको सलाह देता हूँ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।